इंद्र की मोधी सरकार ने संसत का विशेश सत्र बुलाया है। इसे बुलाने का अधिकार किसके पास है और इसको बुलाने के क्या-क्या प्रापधान है और इसकी प्रक्रिया क्या है। इन में बजट सत्र, मौनसून सत्र और शीत कालीन सत्र शामिल है। हालाकि जरूरत पढ़ने पर राश्ट्रुपती विशेश सत्र बुला सकते हैं। संविधान का नुच्छेथ 85 एक राश्ट्रुपती को संसत के प्रतियेक सदन को ऐसे समय पर समन जारी करने का आधिकार देता है। संसत के सत्र के संबंद में संविधान के नुच्छे 85 में प्राभधान किया गया है। संसत में किसी सत्र को बुलाने की शक्ती सरकार के पास होती है। इस पर निन्य संसदिये मामलों की क्याबिनिट समिती द्वारा लिया जाता है जिसे राश्रुपति द्वारा ओबचारिक रूप दिया जाता है। पहली बार 1987 में बुलाया गया था विशेष सत्र। अनुछे 353 के प्रावधानों के तहत हर्याना में राश्ट्रपती शासन की मन्जूरी के लिए 3 जून 1991 को राजसभा में दो दिवसिये विशेश सत्र आयोजित किया गया था लोगसभा का विशेश सत्र 1997 में लोगसभा में विशेश सत्र आयोजित किया गया था 26 अगस्त 1997 से 1 सितंबर 1997 के बीच चले विशेश सत्र में भारत की स्वतंतरता के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष में विशेश बैचके हुई थी इस दोरान कई प्रश्नकाल, शूनकाल या सरकारी कामकाज नहीं हुआ था जियेस्टी लागू करने के लिए बुलाया गया था विशेश सत्र 30 जून 2017 में GST लागू करने के लिए संसद के Central Hall में मोधी सरकार ने पहले बार संसद का विशेश सत्र बुलाया था लोगसभा और राजसभा दोनों की आधी रात की बैठके हुई थी जिसमें सरकार ने Goods and Services Tax यानि की GST को लागू किया था